नमस्कार। हिंदी साहित्य की इस कक्षा में आपका स्वागत, अभिनंदन। मैं डॉक्टर गजादान चारण, राजकीय महाविद्यालय सुजानगढ़। आज हम रीतिकाल के रीति मुक्त काव्यधारा की अग्रगण्य पंक्ति के रचनाकार कवि घनानंद, उनके व्याख्या खंड से चौथा भाग, कुछ व्याख्याएँ हमने पहले पढ़ी, उनका अध्ययन किया। घनानंद एक प्रेमी हृदय है जो कि अपनी प्रेमिका सुजान के निष्ठुर व्यवहार के कारण विरह विदग्ध हृदय के रूप में रात दिन तड़पता बिलखता रहता है और अपनी प्रेमिका को संबोधित करके प्रतिपल की सूचना देता है। घनानंद प्रेम के उस स्वरूप का नाम है जो स्वयं कितनी ही पीड़ा महसूस करे, लेकिन अपने प्रियतम को, अपने प्रिय पात्र को कभी भुलाता नहीं। विरह की स्थिति और सच्चे प्रेम की पहचान यही है कि वो अपने हर एक काम में, प्रकृति के बदलते स्वरूपों में, प्रकृति के उपादानों की गतिविधियों में, विभिन्न घटनाओं, मौसम के परिवर्तन, पक्षियों, घटाओं, बादलों, समुद्र और विभिन्न जीव जानवरों की आसपास की भौतिक प्रकृति के बदलते स्वरूप में अपने प्रेमी को याद करे, उसकी अदाओं को याद करे, उसके व्यवहार को याद करे, उसका मुस्कुराना, उसका बोलना, उसका चलना, उसका हंसना, हँसी खेल मस्करी करना, इन सब चीज़ों को याद करे और उन सारी <coughs> स्थितियों को घनानंद का जो प्रेम पीड़ित हृदय है वो याद करता है। <coughs> हमने पहले जिन पदों का अध्ययन किया, जिन सवैये और कविताओं का अध्ययन किया, उनमें भी एक सच्चे प्रेमी के रूप में घनानंद का स्वरूप उभर करके सामने आया। आज हम उससे आगे चौथे खंड के रूप में कुछ सवैये और कवित उनका अध्ययन करेंगे। पहला सवैया देखें, प्रेम पीर वर्णन से ही है।
पूरन प्रेम को मंत्र महापन जाम दिशो दिशो धारन लेख। <clears throat> घनानंद अपनी प्रियतमा सुजान को प्रियतम के रूप में, क्योंकि आत्मा और परमात्मा का जो स्वरूप है, प्रेम अंततोगत्वा जीवात्मा और परमात्मा के मध्य एक सेतु का काम करता है, जोड़ने का काम करता है, दोनों के तार को जोड़ता है और अंतिम स्थिति पर एकाकार कर देता है। अतः प्रेमी प्रेमिका एक दूसरे को उलाहना भी देते हैं, एक दूसरे की गलतियों का बखान भी करते हैं। घनानंद यहाँ पर अपनी प्रियतमा सुजान को उलाहना देते हैं कि मेरा जो हृदय है वो प्रेम का पत्र है और उस प्रेम पूरित पत्र को मैंने तुम्हारे सामने रखा। उस पत्र के साथ ने तुमने क्या व्यवहार किया, ये इस सवैये में संकेत है। जो संदर्भ हमारे विद्यार्थी समझें, इस सवैये का संदर्भ ये है, घनानंद अपनी प्रियतमा सुजान को उलाहना देते हुए कह रहे हैं कि मैंने अपना प्रेम पूरित हृदय एक पत्र के रूप में तुम्हारे सामने रखा, तुम उसे पढ़ सकती थी, उसमें लिखी हुई सूचनाओं को जान सकती थी, उसकी पवित्रता को, उसकी विचित्रता को पहचान सकती थी, उसमें मेरे चरित्र की विचित्रता और पवित्रता थी, लेकिन तुमने उस मेरे हृदय को <clears throat> जानते हुए अनजान बन करके दो टूक कर दिया, फाड़ के फेंक दिया, पढ़ना मुनासिब नहीं समझा। ये उलाहना देते हैं। पहले पद समझे, पद को पढ़ते हैं और उसके बाद में उसका अर्थ समझते हैं। पूरन प्रेम को मंत्र महापन जामधि शोध सुधारन लेख्यो, और ताही के चारु चरित्र विचित्रन यो पचि के रचि राख विशेख्यो। ऐसो हियो हित पत्र पवित्र जु आन कथा न कहूँ अवलेख्यो, सो घन आनंद जान अजान लो टूक कियो पर बाँच न देख्यो। अंतिम पंक्ति को पहले <clears throat> ध्यान में रखें। रीतिकालीन कवियों की जो रचनाएं हैं <clears throat> उनमें यदि चतुर्थ पंक्ति पर आपका ध्यान जाएगा तो फिर पृष्ठभूमि पिछली पंक्तियों की समझ में आ जाएगी। अंतिम संदेश क्या है? सो घन आनंद जान अजान लोटूक कियो पर बाँच ने देख। वो जो पत्र है जिसकी बात हम पहले कर रहे थे संदर्भ में, घनानंद कहता है कि हे सुजान, मेरा जो हृदय उस पवित्र प्रेम से पूरित पत्र के रूप में था, जिसे तुमने फाड़ना मुनासिब समझा, बाँच न देखो, बाँचना जरूरी नहीं समझा। यही उसे पीड़ा है। वो क्या कहता है? पूरन प्रेम को मंत्र महापन जामदि शोधि सुधारन सुधार के लेख्यो।
<clears throat> मैंने उस मेरे हृदय रूपी पत्र में पूर्ण प्रेम को मंत्र महा प्रेम का, पूर्ण प्रेम का महामंत्र उसके भीतर मेरे हृदय में, हृदय रूपी पत्र में मैंने लिखा था। जामदि शोधि सुधार के लेख्यो, ये न की बजाय के होगा। <clears throat> जामदि शोधि सुधार के लेख्यो, मैंने उसके मध्य सुधार करके, शोध करके, पहले शोध करना माने खोज करना, जैसे पीएचडी का शोध करते हैं, <clears throat> कोई बीमारी होगी तो दवाइयों का शोध करते हैं, फिर <clears throat> उसको प्रकट करते हैं। तो पूरन प्रेम को <clears throat> मंत्र महापन जामदि शोध सुधारन लेख्यो, पूर्ण प्रेम के मंत्र महामंत्र को शोध करके, सुधार करके, पहले शोध किया, फिर उसका परिमार्जन किया, परिष्कार किया, फिर उसमें लिखा, किसमें? हृदय रूपी पत्र में लिखा। घनानंद कहता है कि हे सुजान, हे मेरी प्रियतमा, मैंने अपने हृदय रूपी पत्र में पूर्ण प्रेम के महामंत्र को शोध करके तदुपरांत सुधार करके उसमें लिखा था। और क्या था? ताही के चारु चरित्र विचित्र यो पच के रचि राखी विषय क्यों, और उसके भीतर <clears throat> अपने चारु चरित्र, चारु माने सुंदर, सरस, सुहावना, चारु चरित्र विचित्र नहीं, मेरे चरित्र की चारुता, पवित्रता, सुंदरता, निकाई और विचित्रता, <clears throat> दूसरों से अलग, विलक्षणता, अद्वितीयपन, उसको मैंने उसमें रखा। यों पच के रचि राखी, पच पच करके, मेहनत करके, निष्ठा भाव से रच करके उस पत्र के भीतर रखा था मैंने, हृदय रूपी पत्र के भीतर पूर्ण प्रेम के महामंत्र को शोध करके, सुधार करके, उसमें फिर चारों चरित्र और उसकी विचित्रता को श्रम साध्य रूप से मैंने उसमें रच करके रखा था। रचना मतलब कि उसके अंदर बैठ जाना, निमग्न हो जाना, उसके भीतर चला जाना, <clears throat> उसी में रच बस जाना, ऐसा मेरा हृदय रूपी पत्र। तूने क्या किया? ऐसो ही यो हित पत्र पवित्र जो, ऐसो ही यो हित पत्र पवित्र जो, मेरा ऐसा हृदय हित पत्र पवित्र, वो तुम्हारे हित का, <clears throat> तुम्हें कृपा पत्र होता है, हित पत्र, तुम्हारा हित चाहने वाला पवित्र पत्र मेरा हृदय। आन कथा न कहूं अवर एक, दूसरी किसी कथा में इस तरह का कोई पत्र का जिक्र नहीं आ सकता। किसी प्रेम कथा में मेरे हृदय रूपी पत्र जैसा दूसरा कुछ नहीं। आन कथा न कहूं अवर एक, दूसरी कोई कथा में इस तरह का पत्र नहीं होगा, दूसरे कोई प्रेम में इतना पवित्र हृदय नहीं होगा। अपने प्रेम की पूर्णता का, अपने प्रेम की निष्कलंकता का, अपने प्रेम की पवित्रता का, एकनिष्ठता का प्रमाण देते हुए घनानंद कहता है, सुजान, मेरा हृदय हित पत्र के रूप में पवित्र, दूसरी किसी कथा में उसका कोई ज़िक्र ऐसा पत्र नहीं आ सकता। मेरा ऐसा अद्वितीय हृदय, विलक्षण हृदय, लेकिन तुमने उसका क्या किया? सो घन आनंद जान अजान लो टूक कियो पर बांच ने देखो। घनानंद कवि कहते हैं, हे जान जान माने सुजान, या दो अर्थ है जान के। जान माने सुजान भी है और जान माने जान बूझ कर। हे सुजान, तुमने जानते हुए अजान लो, अजान की तरह, अनजान की तरह, अज्ञानी की तरह, अपरिचित की तरह, अनजान की तरह तुमने क्या किया? टूक कियो, टुकड़े टुकड़े कर दिया। टूक करना माने दो टुकड़ों में फाड़ देना, चार टुकड़ों में फाड़ देना। टूक कियो पर बांच ने देखे, उसको तुमने बांच करके नहीं देखा, मेरे हृदय को तोड़ दिया। आपको मैंने घटना बताई थी। जब घनानंद मोहम्मद शाह रंगीले के दरबार में <clears throat> राग ध्रुपद गाने के लिए बादशाह सम्राट मोहम्मद शाह रंगीला खुद आग्रह करता है दरबारियों के कहने से तो घनानंद गाते नहीं हैं और सुजान के कहने से गा देते हैं। इससे नाराज़ होकर के मोहम्मद शाह रंगीला उनको दरबार से बर्खास्त करता है और देश निकाला दे देता है। उस समय घनानंद को लगता है कि मेरी प्रेमिका, मेरी प्रियतमा सुजान मेरे साथ चलेगी और सुजान को कहता है, चल सुजान मेरे साथ चलो। और वहाँ पर सुजान घनानंद के साथ चलने से मना कर देती है। <clears throat> यहीं पर उसका हृदय टूटता है। तो घनानंद कहता है, मैंने तो पूर्ण प्रेम का महामंत्र रूप में तुम्हारे सामने मेरे हृदय को रख दिया था, क्योंकि एक बादशाह की बात को नहीं माना, जिसके दरबार में दरबारी कवि था, जिसके आश्रय में रहता था, उस राजा की बात को नहीं माना, लेकिन मैंने तुम्हारी बात को मान करके वो ध्रुपद गाया। तो इसका मतलब सबसे अहम मेरे लिए तुम थी, लेकिन तुमने क्या किया? मेरे उस हृदय को, मेरे पवित्र प्रेम के पत्र को <clears throat> तुमने बांचना तक मुनासिब नहीं समझा, तुमने उसको बांचा तक नहीं, तुमने दो टूक कर दिया, तोड़ दिया। और यही घनानंद की पीड़ा है, प्रेम पीर वर्णन। इस प्रेम की पीड़ा का वर्णन करता है, पल पल कवि कहता है कि हे प्रियतमा, तुमने मेरे पवित्र हृदय रूपी पत्र को पढ़ा नहीं, बल्कि उसको फाड़ करके फेंक दिया, दो टूक कर दिया। ये बात मुझे हमेशा सालती रहेगी, क्योंकि मेरा प्रेम निष्कलंकित था, मेरा प्रेम एक निष्ठ है, आन कथा न कहूँ अवर क्यों, किसी दूसरी कथा में ऐसा नहीं, और मेरे इस हृदय में कोई अन्य कथा नहीं। दोनों अर्थ अनन्य भाव है, एक ही जगह पर है, एक निष्ठता है प्रेम की, और कोई उसमें आ नहीं सकता। मेरे उस हृदय रूपी हित पत्र में कोई दूसरे किसी का नाम नहीं, अंक नहीं। वो मेरा हृदय रूपी पत्र जिसे तुमने फाड़ दिया पर तुमने बांचा नहीं, ये पीड़ा घनानंद की है। अगला पद देखें, ये कविता है।
भय अति निठुर मिटाय पहचान डारी, याही दुख हमें जक लागी हाय हाय है। इसमें भी घनानंद सुजान को उलाहना ही दे रहा है। और चूँकि अलग हो गया, वो प्रतिपल अपनी प्रियतमा को याद तो रखता है, भूला नहीं पाता है, इसलिए उसे पल पल में उलाहना देता है कि तुमने मेरे साथ क्या क्या किया, इतनी निष्ठुर हो गई। अपनी प्रियतमा की निष्ठुरता का <clears throat> बखान करते हुए उसे उलाहना देता कवि लिखता है कि मुझे तुम्हारा इस तरह से मुकर जाना, मेरे साथ चलने से इनकार कर देना और मुझे बिल्कुल भुला देना, यह करता है प्रतिपल। उसी को लेकर के कवि लिखता है। पहले पद सुनिए, फिर अर्थ समझे। भय अति निठुर मिटाए पहचान डारी, याही दुख हमें जक लागी हाय हाय है। और तुम तो निपट निर्दयी गई भूल सुधी, हमें सूल सैलिनी सो क्यों ने भुलाए है। मीठे मीठे बोल बोली ठगी पहले तो तब, अब जिय जारत कहो धो कौन न्याय है। और सुनी है कि नाही यह प्रगट कहावती जो काहू कल पाए है, सो कैसे कल पाए है। घनानंद कहता है, हे सुजान, भय अति निठुर मिटाए पहचान डारी। हे मेरे प्रियतम, बड़े निष्ठुर हो गए। भय माने होना, भय अति निठुर, अत्यंत निष्ठुर, निठुर माने निष्ठुर, कठिन, कठोर, कठोर दिल वाले। भय अति निठुर मिटाए पहचान डारी। हमारी जो पहचान थी, हमारा जो संपर्क था, हमारा जो प्रेम था, सबको भुला दिया तुमने। भय अति निठुर मिटाए पहचान डारी। तुम इतनी निष्ठुर हो गई और तुमने पहचान को मिटा दिया हमारी। याही दुख हमें जक लागी हाय हाय है। इस दुख के कारण मुझे हाय हाय की जक लगी रहती है। मेरे मन में बार बार दुख और श्वास निकलती है। लंबी श्वासें होती, श्वास निश्वास, तो लंबी श्वास, दीर्घ श्वास। याही दुख हमें जक लागी हाय हाय है, अरे हाय हाय, अरे क्या हो गया मेरे साथ में, बार बार इस दुख में हाय हाय निकलती है। ये दुख मुझे सालता है, खाता है कि तुमने पहचान को मिटा दिया हमारी, इतनी गहन पहचान, प्रेम की पहचान, हम एक थे, एक दूसरे के पूरक थे, उसको तुमने भुला दिया, इतनी निष्ठुर हो गई। तुम तो निपट निर्दयी गई भूल सुधी। तुम तो इतनी निपट निष्ठुर हो गई, निर्दयी हो गई, दयाहीन। निपट माने बिल्कुल, तुम तो बिल्कुल दयाहीन हो गई। गई भूल सुधी, यादों को भी भूल गई, सुधी माने याद, स्मृति।
तुम तो इतनी निर्दयी हो गई कि सारी यादों को भुला दिया तुमने, स्मृतियों को भुला दिया। हमारी कितनी कितनी रम्य स्मृतियाँ हैं, कितनी सरस स्मृतियाँ हैं जीवन में हमने साथ में <clears throat> जो संयोग के पल बिताए हैं, उनको भूल गई तुम। हमें सूल सेल निशो क्यों न भुलाए है, लेकिन मेरे हृदय में तो वो सूल सेलनी, सूल माने कांटे, सेलनी माने भाला, मेरे हृदय में तो कभी कांटे की तरह कभी भाले की तरह, सो क्यों उन्हें भुलाए है, वो एक पल के लिए भुलाया नहीं जा सकता। वो एक एक पल जो तुम्हारे साथ में मैंने बिताया, हमने जो साथ में संयोग के क्षण व्यतीत किए हैं, एकांत के क्षण व्यतीत किए हैं, प्रेम के आलिंगन में हम रहे हैं, उन एक एक पल को मैं कभी भुला नहीं सकता। तुमने निर्दयी होकर के उन क्षणों को भुला दिया, उन स्मृतियों को भुला दिया, लेकिन मुझे तो वो कांटे की तरह, भाले की नोक की तरह क्यों उन्हें भुलाए है, एक पल भी भूलने नहीं देते, सालते रहते, चुभते रहते। <clears throat> मीठे मीठे बोल बोल ठगी पहले तो तब, शिकायत करता है कवि, हे सुजान तुम कितनी ठगोरी हो, कितनी ठग हो। मीठे मीठे बोल बोल ठगी पहले तो तब, तुमने पहले तो मीठे मीठे बोल बोल करके, मधुर मधुर बातें करके, मीठी मीठी बातें करके मुझे ठग लिया। अब जिय जारत कहो तो कौन न्याय है, अब मेरे हृदय को जलाती हो, ये कौन सा न्याय है? कहो धो कौन न्याय है, कह तो दो, ये न्याय की परिपाटी कहाँ से ली, ऐसी परंपरा तुम्हारे पास कहाँ से आई? पहले तो मीठी मधुर बातें करके मुझे ठग लिया और अब मेरे हृदय को जलाती रहती हो, दग्ध करती हो, विरह की आग में मैं प्रतिपल तड़पता हूँ, ये कौन सा न्याय है? पहले तुम्ही ने तो शुरुआत की थी, तुम्ही ने मीठी मीठी बातों में मुझे प्रेमी चित्त में परिवर्तित कर दिया था, <clears throat> एक दूसरे के साथ में जोड़ दिया। उस प्रेम की डोर को, उस प्रेम की बेल को तुम खुद ही अब जलाने पर लगी हुई हो। अब जिय जारत कहों दो कौन न्याय, कौन सा न्याय है, मेरे हृदय को तुम कैसे जला सकती हो? और अंतिम में एक कहावत को काम में लेती है घनानंद, एक कहावत को काम में लेते हुए सुजान को <clears throat> सीधा सीधा चुनौती देता है कि जो व्यक्ति किसी को तड़पाता है वो स्वयं कभी चैन से नहीं बैठ पाता। ये कहावत है कि काहू कल पाए है सो कैसो कल पाए है। जो व्यक्ति किसी को कल पाना माने तड़पाना <clears throat> और कल माने चैन, सुख, आराम। <clears throat> तो सुनी है कि ना ही यह प्रगट कहावती जो, हे सुजान, तुमने वो प्रकट, प्रसिद्ध कहावत सुनी है या नहीं? और वो कौन सी कहावत? कि जो काहू कल पाए है सो कैसे कल पाए है। जो किसी को कल पाता है, किसी को तड़पाता है, वो चैन कैसे प्राप्त कर सकता है? इसलिए भले ही तुम मुझे भूलने का कितना ही नाटक करो, दिखावा करो, लेकिन मैं यदि प्रतिपल तड़पता हूँ तो तुम्हें भी तड़पना पड़ेगा। तुम भी चैन से नहीं सो सकती, मुझे भुला नहीं सकती तुम, क्योंकि हमने प्यार के उन क्षणों को जिया है जिनको तुम कोशिश करके भी भुला नहीं सकती। <clears throat> इसलिए तुमने मुझे दुख दिया है तो तुम्हें खुद को भी दुख झेलना पड़ेगा। वो विरह की आग में बराबर तुम्हें भी जलना पड़ेगा। काहू कल पाए है सो कैसे कल पाए है, ये यमक अलंकार। कल पाए और कल पाए, पहले कल पाए, कल पाए माने तड़पाना, और दूसरा कल पाए अलग अलग हो गया, सभंग <clears throat> यमक। तो कल माने चैन, पाए माने पाना। जो काहू कल पाए है सो कैसे कल पाए है, ये विशेष में आप लिखेंगे कि यमक अलंकार हो गया। काहू कल पाए है सो कैसे कल पाए है, जो किसी को तड़पाता है वो स्वयं किस तरह से चैन प्राप्त कर सकता है, अर्थात वो कभी चैन से रह ही नहीं सकता। घनानंद अपनी सुजान को उलाहना देते हुए, चुनौती देते हुए बार बार कहते हैं कि मुझे भरोसा है इस बात का कि तुम मुझे कभी भूल नहीं सकती, भले ही भूलने का कितना ही नाटक करो, तुम कभी मुझे याद नहीं करती, एक पत्र भी कभी भेजा नहीं, मिलने नहीं आई, मेरे साथ नहीं चले, मैं <clears throat> अकेला तुम्हारे प्यार में तड़पता हूँ, लेकिन मुझे मालूम है कि तुम मुझे तड़पा करके स्वयं चैन से कभी रह नहीं सकती। इसलिए घनानंद अपनी प्रेमिका को प्रतिपल याद करता है, प्रेम की पीड़ा का वर्णन करता है और रचनाकार होने के नाते अपने दिल के दर्द को, जब वो घनीभूत पीड़ा है तो घनीभूत पीड़ा को फिर प्रस्तुतिकरण मिलता है, प्रकटीकरण मिलता है। दर्द जब घनीभूत हो जाता है, वियोगी होगा पहला कवि, आह से उपजा होगा गान, उमड़कर आंखों से चुपचाप बही होगी कविता अनजान। पंत ने लिखा कि जब दर्द घनीभूत होता है, पीड़ा घनीभूत होती है, तो आंखों के माध्यम से अश्रुधारा बनकर के बहती है और वही अश्रुधारा जब शब्दों का रूप लेती है तो वो भावनाएं कागज पर कविता के रूप में उतरती है, किसी उपन्यास के रूप में, कहानी के रूप में, किसी न किसी विधा में वो बाहर आती है। और वो पीड़ा या तो घनीभूत पीड़ा है, सुख का आह्लाद है, वो कुछ भी सामने आता है तो उस पीड़ा का वर्णन घनानंद करता है। एक और अंतिम और पढ़ें आज के लिए।
मीत सुजान अनीत करो जिन हाहन हूजी ये मोही अमोही, दीठिक और कहूँ नहीं ठोर फिरी दृग रावर रूप की दोही। एक विसास की टेक गहे लगी आस रहे बसी प्राण बटोही, और हो घन आनंद जीवन मूल दई कित प्यासनी मारत मोही। मीत सुजान यनीत करो जिन हाहन हूजी ये मोही अमोही। घनानंद एक विरही प्रेमी अपने प्रियतम से, <clears throat> यहाँ पर बहुत सी बार घनानंद प्रियतम के रूप में आएगा, सुजान प्रियतमा के रूप में। कहीं कहीं घनानंद खुद प्रियतमा जीवात्मा का रूप धारण करते हैं और सुजान को परमात्मा के रूप में, अपने इष्ट के रूप में मान करके तो प्रियतम हो जाता है। तो मीत सुजान, हे मित्र सुजान, अनीति करो जिन, वो सुजान को नीति के मार्ग पर आकर के घनानंद के पास आने का आह्वान कर। घनानंद कहता है कि तुम मेरे जीवन मूल हो, और वो बादल जो धरती को प्यासा रखता है वो बादल दोषी होता है। बादल के पास में पानी है, धरती की आशा, धरती का आश्रय स्थल, धरती का इच्छा पूर्ण करने वाला, धरती का पति बादल है, अंबर है, आसमान है। तो बादल यदि नहीं बरसता है, धरती प्यासी रहती है, तो दोष बादल का है। तो घनानंद स्वयं को धरती और उन सुजान को बादल मानता है। इसलिए कहता है कि मेरी प्यास बुझाना तुम्हारा काम है, तुम्हें आना होगा, और यदि तुम मुझे इस तरह से प्यास मारोगे तो बदनामी तुम्हारी भी होगी। मीत सुजान अनीत करो जिन, जिन माने नहीं, हे सुजान अनीति मत करो, हे मेरे प्रियतम सुजान, हे मेरे मित्र सुजान, अनीति करो जिन, जिन माने नहीं, अनीति मत करो। हा हा न हूजी ये मोही या मोही, बार बार आग्रह करती है, हा हा मैं तुम्हारे पांव पड़ता हूं। मोही हो करके अमोही मत बनिए। तुमने मोह किया है तो फिर अब निर्मोही कैसे हो सकता? अमोही माने निर्मोही। तुम मोही हो, प्रेमी हो, नेह करने वाले हो, स्नेहिल हो, इसलिए अब निर्मोही मत बनिए। बिना मोह वाले, मोह के विहीन बनना ये तुम्हारे लिए शोभनीय नहीं है। दीठी को और कहूँ नहीं ठोर, फिरी दृग रावर रूप की दोही। और अपनी व्यवस्था, अपनी मजबूरी बताता है और कहता है मेरी दृष्टि को, दीठी माने दृष्टि, आंखें, नजरें, निगाहें, दीठी को और कहूँ नहीं ठोर, मेरी दृष्टि को और कहीं पर भी ठोर नहीं है, कोई ठोर ठिकाना नहीं, कोई दूसरी जगह है ही नहीं जहाँ पर मेरी निगाहें जाकर के टिक जाए, सिवाय सुजान के दूसरी कुछ भी देखना ही नहीं चाहती। इनका ठोर ठिकाना तुम ही हो, इनके लिए तो एक ही स्थल है, वो है सुजान। दीठी को और कहूँ नहीं ठोर, फिरी दृग रावर रूप की दोही। ये तो ये जो दृग है, दृग माने आंखें, फिरी दृग रावर रूप की दोही, तुम्हारे रूप की दोही, तुम्हारे रूप को ढूंढने वाली, तुम्हारे रूप को प्राप्त करने वाली, उन्हीं को अपनी आंखों के भीतर बिठाने वाली, आंखों के माध्यम से हृदय तक बैठाने वाली। ये आंखें और कहीं टिकती नहीं, किसी और को देखना पसंद नहीं करती। इसलिए हे सुजान, इतनी निर्मोही मत बनो, इतनी अनीति मत करो। एक विसास की टेक गहे लगी आस रहे बसी प्राण बटोही। एक विसास की टेक गहे, विसास माने विश्वास। एक विश्वास है कि मेरी सुजान मेरे पास आएंगी, मेरा प्रीतम मेरा होगा, प्रेम कभी हारता नहीं है, ये विश्वास है। और ये विश्वास कि हम एक होंगे, आज बिछड़े हुए हैं लेकिन एक न एक दिन हम मिल जाएंगे। इस एक विश्वास की टेक गहे, इस एक विश्वास का सहारा, टेक माने सहारा लेकर के, आधार लेकर के, आस रहे बस प्राण बटोही। इस एक विश्वास की आशा से प्राण रूपी बटोही यहाँ बैठे हुए हैं। मेरे <clears throat> शरीर में यदि प्राण रूपी बटोही, प्राण रूपी राहगीर बचा हुआ है, बैठा हुआ है अब तक, यानी कि मैं जिंदा हूं, तो इस एक विश्वास के आधार पर, इस एक आशा और विश्वास पर कि एक अनेक दिन मेरा सुजान मेरा होगा, मेरी सुजान मुझे मिल जाएंगी, इस आशा के बलबूते पर मेरे प्राण बचे हुए हैं। हो घन आनंद जीवन मूल। घनानंद कहता है, सुजान तू मेरी जीवन मूल हो, जीवन जड़ी हो, मेरी जीवन दाता हो, मेरे जीवन प्राण की आधार हो। दई कित प्यास निमारत मोही। हे दाता, हे मेरे जीवन की प्राण आधार, हे मेरी परमेश्वर, कित प्यास निमारत मोही, फिर मुझे प्यासा क्यों मार रही हो? मेरी इन आंखों को दर्शन की प्यास है, मेरे शरीर को तुम्हारे स्पर्श की प्यास है, मेरी जिह्वा को तुमसे बात करने की आस है, एक एक इंद्रिय को, अंग प्रत्यंग को तुमसे मिलने की आशा है। उनकी प्यास मारना ये किस लिए? ये अन्याय तुम्हें नहीं करना चाहिए, अनीति तुम्हें नहीं करनी चाहिए, तुम्हारे लिए शोभनीय नहीं है। इसलिए घनानंद <clears throat> अपने सुजान को, अपने प्रियतम को, और भक्त कवि के रूप में बात करें तो अपने प्रियतम कृष्ण को, मोहन को, सुजान अंततो गत्वा घनानंद की भक्ति को देख करके, उनकी <clears throat> विरह की पीड़ा की प्रगाढ़ता को देख करके लौकिक से अलौकिक स्थिति में पहुँचता है और वहाँ पर ये कृष्ण बन जाता है। इसलिए जीवात्मा परमात्मा से कहती है कि हे परमात्मा, आप मेरे जीवन के आधार है, इसलिए हे दाता, मुझे प्यास मारना तुम्हारा काम नहीं है, यह अनीति न करें। मेरे विश्वास को, मेरी आशा को बना के रखें और ये प्राण बटोही जो तुम्हारे दर्शन के लिए बैठे हैं, उनको दर्शन दे करके उपकृत कीजिए। ये आग्रह घनानंद अपनी <clears throat> प्रियतमा सुजान से करता है। तीन पद हमने आज पढ़े हैं, शेष अगली कक्षा में पढ़ेंगे। आज के लिए धन्यवाद। आप <clears throat> वीडियो को देखें, अन्य विद्यार्थियों को भी भेजें, अपने साथियों से भी शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।